Chanakya IAS Academy में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे G20 Bali शिखर सम्मेलन के बारे में, जो हाल ही में Bali Indonesia में आयोजित किया गया था। सत्रहवां G20 Leaders Summit Indonesia के Bali में संपन्न हुआ। इस समिट में G20 के शीर्ष नेताओं ने भाग लिया। यह समिट 15 से 16 नवंबर को Indonesia की अध्यक्षता में आयोजित किया गया। इस समिट की theme recover together recover stronger थी। इस थीम के तहत वैश्विक चिंता के प्रमुख मुद्दों पर व्यापक चर्चा की गई। भारतीय प्रधानमंत्री मोदी जी ने अपने इस दौरे पर प्रवासी भारतीयों को भी संबोधित किया और उन्होंने कहा कि हम साझा विरासत और संस्कृति से जुड़े हुए हैं। PM Modi का Indonesia में शानदार स्वागत भी किया गया। तो ये G20 की समिट भारत के लिए बहुत महत्वपूर्ण हो जाती है। Bali में G20 शिखर सम्मेलन को संबोधित करते हुए PM Modi ने रूस यूक्रेन युद्ध में युद्ध विराम लगाने के लिए प्रयासों को बढ़ाने पर जोर देने की बात कही है। साथ ही उन्होंने इस मसले के शांतिपूर्ण हल निकालने की बात कही है। कोविड-19 महामारी और यूक्रेन के घटनाक्रम पर बात करते हुए PM Modi जी ने ये भी कहा कि इन घटनाओं के कारण हर देश के गरीब नागरिकों के लिए चुनौतियां अधिक गंभीर हुई हैं। उन्होंने आवश्यक वस्तुओं के संकट और गरीबों की वित्तीय क्षमता की कमी को दोहरी मार का नाम दिया है। खाद्य और ऊर्जा सुरक्षा पर सत्र को संबोधित करते हुए मोदी जी ने कहा कि G20 के नेताओं को यूक्रेन में युद्ध विराम और कूटनीति के रास्ते पर लौटने का रास्ता खोजना होगा। G20 शिखर सम्मेलन में अपनी बात रखते हुए उन्होंने कहा कि आज दुनिया को G20 से बड़ी उम्मीदें हैं। हमारे समूह की प्रासंगिकता और अधिक महत्वपूर्ण हो गई है। PM Modi ने समावेशी ऊर्जा परिवर्तन के लिए विकासशील देशों को समयबद्ध और किफायती वित्त और प्रौद्योगिकी के सतत आपूर्ति को आवश्यक बताया है। साथ ही प्रधानमंत्री ने यह भी आश्वासन दिया है कि भारत स्वच्छ ऊर्जा और पर्यावरण के लिए प्रतिबद्ध है। वर्ष 2030 तक देश की आधी बिजली नवीकरणीय स्रोतों से उत्पन्न होगी। G20 Summit के दौरान विश्व के सारे नेताओं ने एक दूसरे से मीटिंग भी की। ऑस्ट्रेलियाई पीएम ने ऑस्ट्रेलियाई पीएम एंथनी एल्बनीस ने कहा कि चीन और ऑस्ट्रेलिया को एक स्थिर और समृद्ध हिंद प्रशांत की दिशा में काम करने की ज़रूरत है।
ब्रिटिश प्रधानमंत्री Rishi Sunak ने G20 में यूक्रेन के लिए अपने समर्थन की बात कही है। साथ ही उन्होंने बीएई सिस्टम्स से युद्धपोतों के लिए एक लंबे समय से नियोजित आदेश भी दिया है। दक्षिण कोरिया के राष्ट्रपति यून सुक योल शी के साथ बातचीत भी की गई है। इंडोनेशियाई राष्ट्रपति ने यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर जेलेंस्की को G20 शिखर सम्मेलन को वर्चुअल संबोधित करने के लिए आमंत्रित किया था, जहां उन्होंने अपनी बात रखी। रूसी राष्ट्रपति पुतिन इस सम्मेलन में भाग नहीं ले रहे थे। भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने Indonesia के Bali में इंडोनेशियाई राष्ट्रपति जोको विडोडो द्वारा आयोजित G20 रात्रि भोज में चीनी राष्ट्रपति Xi Jingping से मुलाकात की। करीब दो साल पहले वास्तविक नियंत्रण रेखा यानी कि एलएसी पर गलवान घाटी में हुई झड़प के बाद ये उन दोनों की दूसरी बार मुलाकात थी, जब दोनों देशों के नेताओं को एक दूसरे से बातचीत करते हुए देखा गया। इसके अलावा PM Modi और अमेरिकी राष्ट्रपति Joe Biden ने भारतीय भारत भारत अमेरिका साझेदारी को और मजबूत करने की बात कही है। मोदी और बाइडन ने महत्वपूर्ण और उभरती प्रौद्योगिकियों जैसे कई क्षेत्रों में सहयोग सहित भारत अमेरिका साझेदारी को गहरा करने की समीक्षा की और क्वाड और आई टू you to जैसे नए समूहों में भारत और अमेरिका के बीच घनिष्ठ सहयोग पर संतोष व्यक्त किया है। इसके साथ ही भारतीय प्रधानमंत्री ने इंग्लैंड के प्रधानमंत्री और अन्य देशों के प्रधानमंत्री और राष्ट्रपतियों के साथ मुलाकातें की। G20 समूह की अगर बात करें तो ये 20 देशों का फोरम है। इसमें दुनिया के डेवलप्ड और डेवलपिंग इकोनॉमी वाले देश शामिल हैं। इसमें 19 देश और एक संगठन शामिल है। 19 देशों में अर्जेंटीना, ऑस्ट्रेलिया, ब्राजील, कनाडा, चीन, France, Germany, Bharat, Indonesia, Italy, Japan, South Korea, Mexico, Russia, Saudi Arab, दक्षिण अफ्रीका, टर्की, ब्रिटेन, अमेरिका और संगठन में यूरोपियन यूनियन शामिल है। G20 अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक सहयोग का एक फोरम है क्योंकि इसके सदस्य देशों के पास दुनिया की जीडीपी का पिचासी प्रतिशत हिस्सा है। इसमें दुनिया का 75% इंटरनेशनल ट्रेड भी शामिल है। इन देशों में दुनिया की दो तिहाई जनसंख्या भी रहती है। अब हम बात करेंगे अगले वर्ष होने वाली G20 की समिट के बारे में, यानी G20 Summit 2023 के बारे में। ये विशेष इसलिए भी है क्योंकि ये भारत में आयोजित होगी। Indonesia के Bali में G20 Summit समाप्त होने के साथ ही मेजबान Indonesia के राष्ट्रपति Joko Widodo ने 2023 के लिए अध्यक्षता भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को सौंपी है। प्रेसिडेंसी मिलने के बाद मोदी जी ने कहा कि दुनिया इस वक्त भारत की तरफ देख रही है। उन्हें उम्मीद है कि अगले एक साल के दौरान हम चाहेंगे कि G20 एकजुट होकर काम करे। दिसंबर 2022 में इसका इनॉग्रेशन सेशन उदयपुर में होगा। राजस्थान के तीन शहर उदयपुर, जोधपुर और जयपुर में अलग-अलग मुद्दों पर कॉन्फ्रेंस भी होगी। भारत के G20 लोगों में कमल का फूल है और उसके ऊपर पृथ्वी को दर्शाया गया है। कमल का फूल भारत का राष्ट्रीय फूल भी है। भारत के राष्ट्रीय ध्वज के तीन रंग केसरिया, सफेद और हरा इस कमल के फूल पर है और पृथ्वी को नीले रंग के साथ दिखाया गया है, जो भारत के जीवन के लिए ग्रह समर्थन दृष्टिकोण को दर्शाता है। भारत के G20 प्रेसिडेंसी की जो थीम है वो होगी वसुधैव कुटुंबकम या एक पृथ्वी एक परिवार एक भविष्य पर आधारित है, जो महा उपनिषद के प्राचीन संस्कृत पाठ से लिया गया है। इसके साथ ही हमारा आज का ये टॉपिक यहीं पर कंप्लीट होता है। हम फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much. Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.